रेडियो पर रंग बरसे भीगे चुनर वाली गाते अमिताभ बच्चन की आवाज़, किचन से आती पुआ गुजिया और ठंडाई की खुशबू और दिल में ये तमन्ना कि गब्बर को अभी कॉल करके कह दूं कि गुरु Holi आज ही है। रंगों के त्योहार Holi का खुमार ही कुछ ऐसा है। Holi ऋषि और कृषि से जुड़ा पवित्र उत्सव है जो शायद सृष्टि के आदिकाल से ही ऋषियों और किसानों के द्वारा मनाया जाता है। भारत के विभिन्न राज्यों में Holi को भिन्न भिन्न रूपों में मनाया जाता है। ब्रज की Holi विश्व प्रमुख है। ब्रज की Holi की शुरुआत होती है लड्डू Holi से। भाई लड्डू तो खाने की चीज़ है, लेकिन हमारे ब्रज में लड्डू से Holi खेल लेते हैं। ब्रज की लड्डू Holi के शुरू होने के पीछे भी एक इंटरेस्टिंग कहानी है। बात द्वापर युग की है। बरसाना यानी हमारी राधा रानी के गांव से गोपियों ने नंद गांव में Holi खेलने का निमंत्रण भेजा। नंद गांव हमारे भुवन मोहन कन्हैया का गांव है। इनके निमंत्रण को नंद बाबा ने स्वीकार किया और अपने पुरोहित को वृषभानु जी के पास भेजा। वृषभानु यानी हमारी राधा रानी के पिताजी। और वृषभानु जी को यह सूचना दी कि हम आपका निमंत्रण स्वीकार करते हैं, कल हम Holi खेलने आएंगे। जब ये बात गोपियों को पता चली तो वो बहुत खुश हुई। वृषभानु जी भी बहुत खुश हुए। जो पुरोहित ये समाचार लेके उनके पास गए थे उनको वृषभानु जी ने बहुत सारे लड्डू दिए भेंट स्वरूप। और जब वो पुरोहित लौटने लग गए तो खुशी के मारे गोपियों ने उन पुरोहितों के ऊपर रंग फेंके। पुरोहितों के पास रंग नहीं थे तो उन्होंने जवाबी कार्यवाही में गोपियों के ऊपर लड्डू फेंके। यहां से शुरुआत हुई लड्डू Holi की। अब ये परंपरा आज भी चल रही है। बरसाने में श्री जी के मंदिर से पुरोहित नंदगांव जाते हैं Holi खेलने का निमंत्रण लेकर। नंदगांव वाले वो निमंत्रण स्वीकार करते हैं और जब पुरोहित वापस बरसाने आते हैं तो बरसाने के लोग लड्डू फेंक कर उनका स्वागत करते हैं। इस तरीके से खेली जाती है लड्डू Holi. लड्डू Holi अमूमन लठमार Holi के एक दिन पहले खेली जाती है। लड्डू Holi के बाद ब्रज की दूसरी Holi जो बहुत प्रसिद्ध है वो है लठमार Holi. नंदगांव से जब हमारे भुवन मोहन कन्हैया अपने ग्वाल सखाओं के साथ बरसाने पहुंचते हैं राधा रानी को रंग लगाने के लिए, तो राधा रानी की सखियों को पता चल जाता है कि कन्हैया हमारी स्वामिनी राधा रानी को आज रंग लगाने आए हैं। सखियां उन ग्वालों को कन्हैया के साथ पकड़ लेती हैं और प्रतीकात्मक रूप से लठ मार मार के बरसाने से भगा देती हैं। इसी को आज भी ब्रजवासी मनाते हैं लठमार Holi के रूप में, जो कि नंदगांव और बरसाने में मनाया जाता है। नंदगांव और बरसाने के पुरुष महिलाओं के ऊपर रंग छिड़कते हैं, गुलाल छिड़कते हैं और महिलाएं प्रतीकात्मक रूप से कोड़ों और लाठियों से उनके ऊपर प्रहार करती हैं। हमारे ब्रज की तीसरी Holi है फूलों की Holi, जो रंग भरी एकादशी के दिन मनाई जाती है बांके बिहारी मंदिर में। बांके बिहारी मंदिर वृंदावन में है। मंदिर के प्रांगण में ही ये Holi खेली जाती है, जिसमें पुजारी भक्तों के ऊपर रंग और गुलाल नहीं बल्कि पुष्पों की वर्षा करते हैं और भक्त हमारे त्रिभंगी प्यारे बांके बिहारी को फूलों से सराबोर कर देते हैं। वृंदावन की विधवा Holi भी अब बहुत फेमस हो चुकी है। वृंदावन में बहुत सारी विधवा महिलाएं रहती हैं। उनके जीवन में Holi का उल्लास, Holi का रंग भरने के उद्देश्य से 2012 में सुलभ इंटरनेशनल ने वृंदावन में विधवा Holi खेलना शुरू किया, मनाना शुरू किया और आज भी राधा रानी के मंदिर में, श्रीजी मंदिर में और पागल बाबा के मंदिर में विधवा Holi वृंदावन में मनाई जाती है, जिसमें वृंदावन की विधवा महिलाएं हर्षोल्लास के साथ Holi मनाती हैं।
वृंदावन ब्रज क्षेत्र की इन होलियों के अलावा उत्तर प्रदेश की एक होली और भी ज़्यादा फेमस है, मसाने की होली। मसाने की होली मनाई जाती है बाबा विश्वनाथ के शहर बनारस में। मसाना यानी शमशान, और ये मसाने की होली के पीछे भी एक पौराणिक कथा है। रंग भरी एकादशी के दिन हमारे महादेव गौरी मैया से ब्याह के बाद गौना करवा के अपने घर लेके आए। जब वे घर पहुंचे तो भगवान के दूतों ने होली खेलकर उत्सव मनाया। माँ पार्वती और महादेव के साथ होली खेली गई। लेकिन महादेव वो तो देवों के देव हैं, उनके भक्तों में क्या मनुष्य क्या पशु सभी आते हैं। और मनुष्य पशु देवी देवता इनको छोड़कर जो भूत पिशाच औगड़ हैं वो भी भगवान के दास हैं, वो भी भगवान के भक्त हैं। जब महादेव के दूतों ने होली खेली तो शमशान में रहने वाले उनके जो दूसरे भक्त थे, भूत प्रेत पिशाच निशाचर, उनको बड़ा दुख हुआ कि भगवान हमारे साथ होली नहीं खेल रहे हैं और अपने इन भक्तों के साथ होली खेल रहे हैं। भगवान शंकर को ये बात पता चली तो उन्होंने अपने उन भक्तों से कहा, भूतों से कहा, प्रेतों से कहा, तुम परेशान मत हो, कल तुम्हारे साथ होली खेली जाएगी। और रंग भरी एकादशी के अगले दिन यानी द्वादशी के दिन भगवान शंकर ने उन भूत प्रेत पिशाच निशाचर औघड़ों के साथ शमशान में होली खेली, भस्म से होली खेली गई, चिताओं की राखों के साथ भगवान शंकर ने उन सब के साथ होली खेली। हमारा सनातन धर्म कितना इंक्लूसिव है, कितना समावेशी है कि जो समाज के वंचित लोग हैं उनको भी भगवान सीने से लगाते हैं, उनके साथ भी उत्सव मनाते हैं। इसी चीज को दिखाती है ये बनारस की मसाने की होली। महाराष्ट्र, मालवा क्षेत्र और मध्य प्रदेश में होली को रंग पंचमी के रूप में मनाया जाता है। रंग पंचमी होली के पांचवें दिन मनाया जाता है। इंदौर की रंग पंचमी तो विश्व प्रमुख है, बहुत सारे लोग रंग पंचमी के दिन इंदौर पहुंचकर होली खेलते हैं। उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में होली को गीत बैठकी के रूप में मनाया जाता है। होली के दिन लोग अपने पारंपरिक वस्त्रों को पहनकर इकट्ठा होते हैं, पारंपरिक लोकगीतों का गायन होता है, लोग नृत्य करते हैं और रंगोत्सव मनाते हैं। पंजाब में होली को होला मोहल्ला के रूप में मनाया जाता है। होला मोहल्ला होली के अगले दिन मनाया जाता है, जिसमें सिख अपना शक्ति प्रदर्शन करते हैं। हरियाणा में होली को धुलंडी के रूप में मनाया जाता है। धुलंडी में भाभियां अपने देवर को सताती हैं, तो हरियाणा की धुलंडी भाभी और देवर के पवित्र रिश्ते को उत्सव की तरह मनाने का त्यौहार है। बंगाल में होली को दोल यात्रा के रूप में मनाया जाता है। दोल यात्रा को चैतन्य महाप्रभु के जन्मदिवस के रूप में मनाया जाता है। बंगाल में जुलूस निकलते हैं, सांस्कृतिक गाना बजाना होता है, रंगोत्सव होता है। तमिलनाडु में होली को कमन पोडिगई के रूप में मनाया जाता है। कमन पोडिगई वास्तविक रूप से कामदेव की कथा को लोग बसंतोत्सव के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। नॉर्थ ईस्ट में मणिपुर की होली को याओ सांग कहते हैं। याओ सांग का उत्सव पांच दिनों तक चलता है। वास्तव में याओ सांग एक झोपड़ी होती है जो कि होली सेलिब्रेशन के दौरान लोग नदी या तालाब के किनारे बनाते हैं और उन्हीं झोपड़ियों में लोग इकट्ठे होते हैं। पारंपरिक नृत्य होता है, पारंपरिक गायन होता है, रंग के साथ लोग उत्सव मनाते हैं और ये उत्सव पांच दिन तक चलता है।
उड़ीसा में Holi को डोला के रूप में मनाया जाता है और ये डेडिकेटेड होता है भगवान जगन्नाथ को। डोला यात्रा निकलती है, पूरे शहर में मेला लगता है और इसको डोला गोविंदा भी कहते हैं। केरल में Holi को युकली के रूप में मनाया जाता है। युकली यानी नाव, और इस दिन वहां पर नावों के बीच में रेस होती है। हिमाचल प्रदेश की सांगला Holi भी बहुत फेमस है। सांगला वैली में ये Holi मनाई जाती है, जिसमें Holi के दिन लोग रामायण के पात्रों की तरह सज कर निकलते हैं, नाचते हैं, गाते हैं और Holi का उत्सव मनाते हैं। उदयपुर और जयपुर की रॉयल Holi भी बहुत फेमस है, जिसमें लोग रॉयल परिवार, वहाँ के राज परिवार के साथ मिलकर Holi खेलते हैं। यात्रा निकलती है, हाथियों की, घोड़ों की, ऊँटों की, इन सबको मिलाकर एक दिव्य यात्रा निकलती है। लोग राज परिवार के साथ मिलकर Holi सेलिब्रेट करते हैं। सनातन धर्म में Holi की पौराणिक मान्यताएं हैं। आश्रमों में ऋषि और बटुक फागुन में सामवेद के मंत्रों का गान करते थे। वहीं नई फसल के पक जाने पर किसान चटकीले फागुन में रंग बिरंगी Holi खेलते थे। शास्त्र परंपरा ने Holi को अग्नि से मिलाया। अग्नि जो पवित्र है, शुद्ध है। खेतों में चमचमा रही जौ गेहूं की बालियों को सबसे पहले अग्नि देवता को समर्पित किया जाता है। फिर Holi की अग्नि ज्वाला में नवीन धान्य को पकाकर उन पकी हुई बालियों को प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है। प्राचीन काल के संस्कृत साहित्य में Holi के अनेक रूपों का विस्तृत वर्णन है। श्रीमद् भागवत महापुराण में रसों के समूह रास का वर्णन है। अन्य रचनाओं में रंग नामक उत्सव का वर्णन है, जिसमें हर्ष की प्रियदर्शिका और रत्नावली और कालिदास की कुमार संभवम तथा मालविकाग्निमित्रम शामिल हैं। कालिदास रचित ऋतु संहार में पूरा एक सर्ग ही बसंतोत्सव को समर्पित है। भारवी, माघ और अन्य कई संस्कृत कवियों ने बसंत की खूब चर्चा की है। चंद्र बरदाई द्वारा रचित हिंदी के पहले महाकाव्य पृथ्वीराज रासो में Holi का वर्णन है। भक्तिकाल और रीतिकाल के हिंदी साहित्य में Holi और फागुन माह का विशिष्ट महत्व रहा है। आदिकालीन कवि विद्यापति से लेकर भक्तिकालीन सूरदास, रहीम, रसखान, पद्याकर, जायसी, मीराबाई, कबीर और रीतिकालीन बिहारी, केशव, घनानंद आदि अनेक कवियों को यह विषय अत्यंत प्रिय रहा है। वास्तव में Holi खुलकर और खिलकर कहने की परंपरा है। राग रंग का यह लोकप्रिय पर्व बसंत का संदेशवाहक भी है। राग अर्थात संगीत और रंग तो इसके प्रमुख अंग हैं ही। यही कारण है कि जोगीरे की तान में आपको सामाजिक विडंबनाओं और विदीपदाओं का तंज दिखता है। Holi की मस्ती के साथ वह आसपास के समाज पर चोट करता हुआ नजर आता है। इसी तरह फाग उत्तर भारत का एक लोकप्रिय लोकगीत है। इसमें Holi खेलने का वर्णन होता है। यह हिंदी के अतिरिक्त राजस्थानी, पहाड़ी, बिहारी, बंगाली आदि अनेक प्रदेशों की अनेक बोलियों में गाया जाता है। इसमें देवी देवताओं के Holi खेलने से अलग-अलग शहरों में लोगों के Holi खेलने का वर्णन होता है। देवी देवताओं में राधा कृष्ण, राम सीता और शिव के Holi खेलने का वर्णन मिलता है। इसके अतिरिक्त Holi के विभिन्न रस्मों का भी वर्णन फाग में मिलता है। आप भारत के किस क्षेत्र से हमारी ये वीडियो देख रहे हैं और आपके क्षेत्र में Holi कैसे मनाई जाती है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। और आपके कमेंट के लिए आपको अग्रिम बधाई। Holi की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।